आम आदमी पार्टी की फिर से डूबी नैया, Kejriwal के कट्टर ईमानदारी की उड़ी धज्जियां। फिर से Kejriwal के यानी कि आम आदमी पार्टी के सात नेताओं पर गिरी गिरफ्तारी की गाज। जी हां दोस्तों, मामला पंजाब के लुधियाना से सामने आया है, जहां पर आम आदमी पार्टी के सात नेताओं की गिरफ्तारी हो चुकी है। मामला वही जनता के पैसे की चोरी यानी कि रिश्वतखोरी और जबरन वसूली। यहां पर बताया जा रहा है कि Kejriwal के सात नेता मार्केट में दुकानदारों से जबरन वसूली किया करते थे, उन्हें डराते थे, धमकाते थे। अगर कोई दुकानदार ना माने तो उन्हें बंधक बनाकर जबरन वसूली किया करते थे। मामला तब सामने आया जब Kejriwal के नेताओं के खिलाफ दो दुकानदारों, जिनकी दुकान की मरम्मत का काम इन नेताओं ने रुकवाया, उन्हें डराया, धमकाया, पैसा वसूली करने की कोशिश की। जब उन दुकानदारों ने भागने की कोशिश की तो उन्हें उन्हीं की दुकान में बंधक बना लिया गया, जिसके बाद उनसे जबरन वसूली की जा रही थी, उन्हें डराया जा रहा था, उन्हें धमकाया जा रहा था। जब दुकानदारों ने शोर मचाया, पब्लिक इकट्ठा हुई, तो ये बंधक बनाने वाले नेता, इनके गुंडे दुम दबाकर भाग गए, जिसके बाद ये मामला पुलिस चौकी में पहुंचा और पुलिस ने तुरंत कार्यवाही करते हुए इन सात नेताओं को गिरफ्तार कर लिया, क्योंकि मामला जनता का था और जनता इकट्ठी हो चुकी थी। तो दोस्तों, जिन आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज हुआ, जिन्हें गिरफ्तार किया गया है, उनके नाम भी बता ही देती हूं ताकि आपके सामने आम आदमी पार्टी का काला चिट्ठा साफ-साफ खुल जाए। इन आरोपियों में जिन्हें गिरफ्तार किया गया है, उनमें प्रदेश सचिव गुरदीप सिंह दीपू, ब्लॉक समिति अध्यक्ष तजिंदर सिंह, वजिंदर सिंह, सुखविंदर सिंह, इसके अलावा इसके अलावा Rajveer Sharma, इसके अलावा वार्ड नंबर 21 के प्रभारी प्रशांत, ब्लॉक अध्यक्ष राजकुमार, ये सभी लोग इनमें शामिल थे और लगातार दुकानदारों से पैसा वसूली और जबरन वसूली कर रहे थे। तो वो Kejriwal जो अपने नेताओं के ईमानदारी के ढोल पीटा करते थे, आज वो Kejriwal कहाँ है? वो Kejriwal क्यों इन लोगों के मामले में कुछ नहीं बोल रहे? वो हमेशा ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को टारगेट करने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लिया करते हैं और यही नहीं, मोदी जी को गालियां देने के लिए तो वो विधानसभा सत्र भी बुला लेते हैं। पर आज जब उनके नेताओं पर, खुद उन पर लगातार गाज गिर रही है, आरोप लग रहे हैं, तो Kejriwal चुप क्यों है? क्यों जनता के सामने, मीडिया के सामने कुछ आकर क्यों नहीं बोल रहे? उल्टा दूसरी तरफ मीडिया की पिटाई कर रहे हैं। दोस्तों, आम आदमी पार्टी का पंजाब से काले कारनामों का ये पहला मामला नहीं है। इससे पहले भी आम आदमी पार्टी की जब सरकार बनी थी तो हेल्थ मिनिस्टर विजय सिंगला के खिलाफ ऐसे ही आरोप लगे थे।
जिसके बाद उनकी एक ऑडियो भी वायरल हो गई थी जिसमें वो जबरन वसूली के लिए एक व्यक्ति को धमकाते हुए सुनाई दे रहे थे। जिसके बाद भगवंत मान ने दिखावे के लिए ही सही पर विजय सिंगला पर कार्यवाही की और जनता को खूब बेवकूफ बनाया, क्योंकि दिखावे के लिए तो Bhagwant Mann ने विजय सिंगला पर कार्यवाही कर दी, पर उसके बाद भी कई कार्यक्रमों में विजय सिंगला यहाँ पर आम आदमी पार्टी के साथ नजर आए और भगवंत मान के साथ नजर आए। तो जनता को बेवकूफ बनाना तो कोई Kejriwal से सीखे कि किस तरह जनता को फ्री की लॉलीपॉप दिखाकर लुभाया जाता है, किस तरह जनता को बेवकूफ बनाया जाता है, अपने झूठ के पुलिंदे बुने जाते हैं। पर यहाँ पर Kejriwal की ये सच्चाई अब जनता के सामने आ चुकी है और जनता अब पूरी सच्चाई जान चुकी है कि किस तरह Kejriwal उनकी खून पसीने की कमाई वेस्ट कर रहे थे, अपने ऐशो आराम के लिए यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे थे, करोड़ों का आलीशान महल बना रहे थे। और इतना ही नहीं, Kejriwal की आम आदमी पार्टी के जो नेता हैं उन पर भ्रष्टाचार के जो आरोप लग रहे हैं, उन पर गुनाहों की जो पूरी लिस्ट है वो लंबी जारी होती है, क्योंकि एक के बाद एक Kejriwal के नेता कानून के शिकंजे में फंसते जा रहे हैं। एक तरफ तो मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन जेल में है, उसके बाद अब पंजाब से ये बात आई है और इसके अलावा भी कई नेता हैं जिन पर गिरफ्तारी की गाज गिर चुकी है, जिनको कोर्ट ने सजा सुनाई है। क्योंकि हाल ही में आम आदमी पार्टी के विधायक अब्दुल रहमान और उनकी पत्नी के खिलाफ अदालत ने उनको सजा सुनाई है। मामला 2009 का है, जब उनकी पत्नी ने स्कूल के प्रिंसिपल के साथ मारपीट की थी और इसके अलावा गलत व्यवहार किया था और इसके बाद अब्दुल रहमान ने भी प्रिंसिपल को डराया था, धमकाया था, मारा था, जिसके बाद अब अदालत ने फैसला इन दोनों पर, इन दोनों पति पत्नियों पर सुना दिया है। सात साल की सजा इन्हें दे दी है। अब जो हाल राहुल गांधी का हुआ है, सदस्यता उनकी चली गई है, वही हाल यहाँ पर अब्दुल रहमान का होने वाला है, क्योंकि दो साल से ज्यादा की सजा अब्दुल रहमान को हुई है, तो विधायकी भी जाएगी और यहाँ पर उनकी सदस्यता भी जाएगी। तो एक के बाद एक Kejriwal की जो कट्टर ईमानदारी के कसीदे थे वो झूठे साबित होने वाले हैं और होते जा रहे हैं। और एक के बाद एक नेता, आम आदमी पार्टी के नेता Kejriwal की नाक छोटी करा रहे हैं, उनकी नाक कटा रहे हैं और खुद Kejriwal ने भी अपनी नाक कटाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है, क्योंकि Kejriwal भी आरोपों के घेरे में फंसे हुए हैं। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए think tank.